हेलो एवरीवन, नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का एक बार फिर से ashish gautam के साथ adda247 हमारे यूट्यूब प्लेटफॉर्म पे। और आज हम लोग टेंथ से सिक्सटीन्थ ऑफ JULY की जितनी भी मोस्ट इंपॉर्टेंट न्यूज बनती हैं उन पर बेस्ड MCQs का डिस्कशन करेंगे। तो हम लोग हंड्रेड एमसीक्यू की सीरीज स्टार्ट की, earlier it was seventy five, now I have added twenty five और एमसीक्यू। और जो ट्वेंटी फाइव MCQs है वो इसी थॉट के साथ मैंने ऐड करे हैं कि बाय the way मेरी तरफ से अगर कुछ भी चीज़ स्किप होती है, लाइक कोई Current Affairs हम लोग स्किप कर भी रहे हैं, गलती से अगर स्किप हो भी जाता है तो उसको हम लोग एमसीक्यू फॉर्म में आपको प्रोवाइड कर पाए, क्योंकि हम लोग रेगुलर सेशन में गलती से स्किप हो भी जाता है। ओके, तो आपसे बस इतनी गुजारिश रहेगी कि इस सेशन को प्लीज आखिरी तक देखिएगा। ओके नेहा द्विवेदी, इस वीक में आपको, अ, सारी चीजें अवेलेबल हो जाएंगी। ओके, इस वीक में मैं सारी क्लासेस अवेलेबल हो जाएंगी, सब क्यू में लगी हुई हैं। इस वीक में आपको ट्यूसडे वेंसडे ऑनवर्ड सारी चीजें मिलने लग जाएंगी। ओके, एक बार सेशन को फटाफट फटाफट शेयर करना स्टार्ट करिएगा। और दोस्तों आप लोगों का आरआरबी का एडमिट कार्ड भी आ चुका है, उसके लिए भी ऑल the best सभी को। बट स्टार्ट करते हैं सेशन को। सबसे पहले स्टार्ट करेंगे यहाँ पर कुछ इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट आप लोगों के लिए अपडेशन है, जरा उस पर पहले फोकस कर लेते हैं। ठीक है, जरा ध्यान से समझिएगा। ऐसे एस्पायरेंट जो दो हज़ार बाईस एग्जाम को टारगेट कर रहे हैं, ओके, जिनका उद्देश्य दो हज़ार बाईस एग्जाम को क्लियर करना है, एक बात आप लोगों को बहुत मतलब ढ-, ढंग से समझनी पड़ेगी और इस बात को एक्सेप्ट करना पड़ेगा कि जनरल अवेयरनेस की तैयारी लास्ट टाइम पे नहीं करनी है मेरे भाई। जनरल अवेयरनेस को आपको रेगुलर लेकर चलना है, रेगुलर इसकी तैयारी करनी है और उसके लिए जरूरी है कहीं ना कहीं कि अभी से सारी प्रिपरेशन स्टार्ट कर देनी चाहिए। इसके लिए मैं आपको सजेस्ट करूंगा कि आपका फाइनेंशियल अवेयरनेस अभी से कंप्लीट होकर चलना चाहिए और फाइनेंशियल अवेयरनेस के लिए आप मेरे वॉरियर थ्री पॉइंट जीरो या फोर पॉइंट जीरो बैच को प्रेफर कर सकते हैं। ओके, वॉरियर थ्री पॉइंट जीरो जो मेरा बैच है ये रनिंग में चल रहा है और वॉरियर फोर पॉइंट जीरो बैच है ये ट्वेंटी थर्ड ऑफ JULY से ये स्टार्ट होगा। ट्वेंटी थर्ड ऑफ JULY से इसकी टाइमिंग रखिए ट्यूसडे थर्सडे सैटरडे सुबह दस बजे से ग्यारह बजे तक। ओके, ग्यारह पंद्रह तक हम लोग इसे कवर करेंगे। और जो वॉरियर थ्री पॉइंट जीरो है इसकी टाइमिंग मंडे वेंसडे फ्राइडे है। मतलब कहने का यह है कि जो वॉरियर है ये वॉरियर three point zero Monday Wednesday Friday चलेगा एमडब्ल्यूएफ में, ये रनिंग में है आपका, रनिंग में करंट में चल रहा है। और जो ये फोर पॉइंट जीरो है ये ट्यूसडे थर्सडे सैटरडे चलेगा, टाइमिंग दोनों की सेम रहेगी। और इस बात को जरूर समझना कि ये जो बैच है ये वॉरियर प्रो का पार्ट है। ओके, किसका पार्ट है मेरे भाई? वॉरियर प्रो का पार्ट है। फाइन, मंथली Current Affairs में आपको प्रोवाइड कर रहा हूं यहां पर जनवरी टू दिसंबर। यहां मैं अप्रैल करा चुका हूं, मई का आपका चल रहा है, मई की क्लासेस आपकी रेगुलर है, मंडे से फ्राइडे ये क्लासेस चल रही हैं और कल भी आपको इसकी क्लास मिलेगी। और इसमें जो ये क्लास रहेगी मेरे दोस्त, इसकी टाइमिंग सुबह साढ़े आठ बजे से सुबह साढ़े नौ बजे इसकी timing, eight thirty to nine thirty इसकी टाइमिंग रखी है। फाइन, तो ये दो सुबह का साढ़े आठ से साढ़े नौ एक घंटा, फिर दस बजे से ग्यारह बजे एक घंटा यहां पर फाइनेंशियल अवेयरनेस के लिए रहेगा।
और जो ये वीकली एमसीक्यू है, now it is a part of current affairs MCQ, 3000 plus जो एमसीक्यू है इसका पार्ट है वीकली एमसीक्यू। ओके, और वीकली एमसीक्यू इसी में आपको मिलेगा, जून की लास्ट क्लासेस में मिल चुकी है, जुलाई की फर्स्ट, सेकंड और थर्ड आपको इस वीक में तीनों की तीनों अपलोड हो जाएँगी। Okay, first, second and third इस वीक में जो अपकमिंग वीक है मेरे दोस्त, इसमें आपको ये तीन क्लासेस अपलोड हो जाएँगी, फर्स्ट वीक की, सेकंड वीक की और ये तीसरा थर्ड वीक है मेरे दोस्त इसकी। ओके, तो ये weekly MCQ now is now it is a part of current affairs MCQ. इसमें मेरे दोस्त आपको मैं कवर करने की बोलूँगा तो अप्रैल में हम लोग अप्रैल से कवर करके चलेंगे सारा, क्योंकि हमारा एग्जाम सितंबर में देखने को मिलेगा। तो अभी मैं जून की प्रोवाइड करी, प्रीवियस भी प्रोवाइड करूँगा, बट जून फिर जुलाई इस तरीके से पैरेलल लेके चल रहे हैं। स्टैटिक जी के बीच आपको फ्यूचर में स्टार्ट होता हुआ दिखेगा और फ्यूचर में मेरे दोस्त मतलब फ्यूचर मतलब अगस्त में आपको ये स्टार्ट होता हुआ दिखेगा। तो इस बैच में भी मैं आपके स्टैटिक जीके कवर करूँगा। बेसिकली कहूँ तो ये 4 से 5 बैचेस जो हैं ये सिर्फ एक सिंगल बैच का पार्ट है and this is a warrior pro. Okay, and you should take admission मेरे दोस्त, इसमें एडमिशन आपको लेना चाहिए। उसकी इंपॉर्टेंस ये है कि अगर आप लोग इस बैच में एडमिशन लेते हैं तो उसका रीजन ये है कि आप फाइनेंशियल अवेयरनेस अपना कंप्लीट कर चुके होंगे मेन से पहले, Current Affairs अपने मेन से पहले कंप्लीट हो चुके होंगे आपके, Current Affairs MCQs आपके ऑलमोस्ट डन होंगे, स्टैटिक जीके आपका कवर होगा, आपको ज्यादा कुछ effort at the time of mains करने नहीं पड़ेंगे। ये बात बेसिकली मैं आपको कहूँगा। ये आपका दोस्त बैंक महापैक का भी पार्ट है, बैंक महापैक प्लस का भी पार्ट है और adda के महापैक का भी पार्ट है। ओके, इसमें एनरोल कराने के लिए आपको सजेस्ट करूँगा आप वेबसाइट पे भी जा सकते हैं, एप्लीकेशन से भी जा सकते हैं, बट एप्लीकेशन और वेबसाइट में इतना सा अंतर है, ऐप पर आपको 1% एक्स्ट्रा डिस्काउंट मिलता है कॉइन वाला। ओके, 77 77 दोनों जगह है। आप जब कोड लगाएँगे अपने भाई का वाई वन सिक्स एट, जब ये कोड लगाएँगे तो ये बैच पड़ेगा आपको 1496 का, 12 मंथ आपको इस पर वैलिडिटी दी जा रही है। ठीक है, तो इसके लिए कोड लगाएगा वाई वन सिक्स एट मेरे दोस्त। तो ये बैचेस है वॉरियर 4.0 स्टार्ट होने वाला है ट्वेंटी थर्ड ऑफ जुलाई से। वॉरियर जो 20 मतलब अभी रनिंग में चल रहा है 3.0, आपको दोनों प्रोवाइड कर रहा हूँ मैं। ठीक है, और Current Affairs एमसीक्यू मिल रहा है जिसमें आपको वीकली एमसीक्यू मिल रहे हैं सारे, और Current Affairs मंथली भी आपको इसमें प्रोवाइड किया जा रहा है। क्लियर है भाई? ये सिंगल बैच है यहाँ पर वॉरियर प्रो। जाइए, इसमें स्टैटिक जीके भी इंक्लूड है। आज जाके एनरोल कराइएगा वाई वन सिक्स एट कोड लगा के, क्योंकि 3.0 रनिंग में चल रहा है, इसमें मैंने बजट बढ़ाना स्टार्ट कर दिया है। ठीक है, प्रायोरिटी सेक्टर लैंडिंग और जो नाबार्ड है ये मैंने कवर करा दिए सारे। ओके, काफी कुछ है दोस्त, आप जाकर आज एनरोल करा सकते हैं इस बैच में। ओके, अब बढ़ते हैं यहाँ पर <clears throat> पहले सवाल की तरफ। Which state become first state in the country to have an exclusive research and development policy? कौन सा राज्य एक विशेष अनुसंधान और विकास नीति रखने वाला देश का पहला राज्य बन गया है? तो इसका नाम है मेरे भाई कर्नाटक। ओके, कर्नाटक। तो Karnataka has become the first state, Karnataka पहला स्टेट बन गया देश का जहाँ पर एक exclusive research and development policy है। ओके, एक exclusive research and development policy वाला पहला स्टेट कौन सा है? It is Karnataka. Clear है भाई? It is Karnataka. Okay, next, अब कर्नाटक रिलेटेड Current Affairs देखिए। कर्नाटक ने फ्रूट सॉफ्टवेयर लॉन्च किया था फार्मर्स के लिए, ओके। आयु एप्लीकेशन लॉन्च करी थी योगा के माध्यम से, जो भी डिजीज है, ओके, उनको हील करने के लिए, उनको एड्रेस करने के लिए। रॉबिन उथप्पा को ब्रेन हेल्थ इनिशिएटिव का ब्रांड एम्बेसडर बनाया गया। एक सोशल अवेयरनेस कैंपेन, सांस कैंपेन, ये कर्नाटक का है। Nandini Sheera Samriddhi cooperative bank milk producer के लिए कर्नाटक ने ही ओपन किया है। विनायक समरस्या इनिशिएटिव ये कर्नाटक का है। देश का पहला डिजिटल वाटर एक्वेरियम ये दोस्त बेंगलुरु में लॉन्च किया गया। Women at the rate work programme, okay, women at the rate work programme ये किसका है? कर्नाटक का है, ठीक है भाई। Women at the rate work programme किसका है? ये कर्नाटक का है। I hope यार गाइस क्लियर होगा। नेक्स्ट देखिएगा, पावर फाइनेंस कॉर्पोरेशन ने एक लोन एग्रीमेंट अभी साइन किया था Japan bank for international cooperation के साथ। Japan bank for international cooperation के साथ पावर फाइनेंस कॉर्पोरेशन का एक समझौता रहा था to finance its renewable energy portfolio. सवाल उठता है मेरे दोस्त, कितने का ये समझौता रहा था, बताइए कितने का ये एग्रीमेंट रहा था? राइट आंसर बनेगा ऑप्शन नंबर फोर यहां पर थर्टी बिलियन जापानीज येन का, ओके। तो तीस billion Japanese yen, thirty billion Japanese yen का कोलैबोरेशन रहा पावर फाइनेंस कॉर्पोरेशन का किसके साथ? Japan bank for international cooperation के साथ। किस चीज के लिए? रिन्यूएबल एनर्जी के लिए। फाइन। इसके अलावा देखना, Japan bank for international cooperation, इसने दोस्त लॉन्ग टर्म फैसिलिटी प्रोवाइड की पीएफसी को। इसका एक इनिशिएटिव है, इसका नाम है ग्रीन इनिशिएटिव। अपने ग्रीन इनिशिएटिव के तहत ये फैसिलिटी प्रोवाइड की गई है। ग्रीन इनिशिएटिव की फुल फॉर्म बनेगी global action for reconciling economic growth and environmental preservation. तो ये जो ग्रीन इनिशिएटिव है जेवीआईसी का, इसके तहत इसने वो थर्टी बिलियन जापानीज येन दिए हैं पावर फाइनेंस कॉर्पोरेशन को रिन्यूएबल एनर्जी प्रोजेक्ट, प्रोजेक्ट के, प्रोजेक्ट्स के लिए। ओके, नेक्स्ट देखिएगा, अगला देखना, natural farming conclave was held in which city? प्राकृतिक खेती सम्मेलन किस शहर में आयोजित किया गया था? तो ये गुजरात के सूरत में आयोजित किया गया था। ओके, गुजरात के सूरत में नेचुरल फार्मिंग कॉन्क्लेव को आयोजित किया गया। नेक्स्ट, अब बाकी के शहर देख लेते हैं। कोची में एक कैंसर डायग्नोस्टिक रिसर्च सेंटर बना है। गुवाहाटी में अंबुबाची मेला रहा था कामाख्या टेम्पल में। वन हेल्थ पायलट जो इनिशिएटिव है ये बेंगलुरु में रहा था, वन हेल्थ पायलट इनिशिएटिव। और नागालैंड के दीमापुर की बात करते हैं, यहां पर हनी टेस्टिंग लेबोरेटरी को ओपन किया गया। देहरादून की बात करेंगे दोस्त, देहरादून की, तो यहां पर ninth army to army staff जो टॉक रही थी इंडिया ऑस्ट्रेलिया के बीच में, ये देहरादून में रही थी। एंड मुंबई की बात करें तो मोस्ट कॉस्टली सिटी है देश का, मर्सर के दो हज़ार बाईस के कॉस्ट ऑफ लिविंग सर्वे में ओवरऑल एक सौ सत्ताईसवें नंबर पे रहा है। Chhattisgarh government has received principal approval from centre for thirty million US dollar, okay, मतलब तीन सौ मिलियन यूएस डॉलर की केंद्र के द्वारा छत्तीसगढ़ गवर्नमेंट को अप्रूवल दे दी गई है उसके स्कूल प्रोजेक्ट के लिए। सवाल उठता है ये जो तीन सौ मिलियन है, लगभग इक्कीस सौ करोड़ रुपए है, ये किसके द्वारा दिए जाएंगे? ये इक्कीस सौ करोड़ रुपए किसके द्वारा दिए जाएंगे बताइए मेरे भाई, फटाफट इसका आंसर करिएगा।
राइट आंसर बनता है यहाँ पर वर्ल्ड बैंक। ओके, ये 2100 करोड़ रुपए जो है ये विश्व बैंक प्रोवाइड करेगा। अगला देखना, 2022 की जो ग्लोबल बायोडायवर्सिटी कॉन्क्लेव रही थी वो किस शहर में आयोजित की गई थी? बेसिकली ये जो सस्टेनेबल यूज है वाइल्ड स्पीसीज का, इस पे फोकस कर रही है। 2022 की वैश्विक जैव विविधता सम्मेलन किस शहर में आयोजित किया गया? तो जंगली प्रजातियों के सतत उपयोग पर ध्यान केंद्रित करने के लिए किस शहर में वैश्विक जैव विविधता सम्मेलन आयोजित किया गया? तो बेटा जर्मनी के बॉन में। ओके, जर्मनी के बॉन में इसको आयोजित किया गया। नेक्स्ट, अब बाकी के शहर देख लीजिए। तेलंगाना का हैदराबाद न्यूज में रहा था। टी हब 2.0 वर्ल्ड का लार्जेस्ट इनोवेशन कैंपस है, ये तेलंगाना में रहा है, हैदराबाद में। तेलंगाना के रामागुंडम में 100 मेगावाट का एक फ्लोटिंग सोलर प्रोजेक्ट है, इसको कमीशन किया गया। फिफ्थ ग्लोबल टूरिज्म कॉन्क्लेव ये मुंबई में रही थी। राजस्थान के जोधपुर में सुरक्षा मंथन रहा था बॉर्डर और कोस्टल सिक्योरिटी को लेकर। धराशिव, जो उस्मानाबाद का नाम बदलकर धराशिव किया जाएगा, औरंगाबाद का नाम बदलकर संभाजी नगर किया जाएगा। ओके, ये, ये भी याद रखिएगा। नेक्स्ट यार, assessment on the sustainable use of wild species जो रिपोर्ट है इसको किसके द्वारा पब्लिश किया गया था? किस ऑर्गेनाइजेशन ने जंगली प्रजातियों के सतत उपयोग पर आकलन रिपोर्ट को जारी किया है? बताइए, इसका आंसर करिए। जंगली प्रजातियों के सतत उपयोग पर आकलन रिपोर्ट किस संगठन द्वारा प्रकाशित की गई है? इसका नाम है आईपी, आईपीबीईएस। ओके, आईपीबीईएस के द्वारा इसको प्रकाशित किया गया। आईपीबीईएस मतलब है intergovernmental science policy platform on biodiversity and ecosystem services. Okay, intergovernmental science policy platform on biodiversity and ecosystem services. इसका फॉर्मेशन हुआ 2012 में। हेडक्वार्टर जर्मनी के बोन में लोकेटेड है और इसके अध्यक्ष का नाम है एना मेरिया। बस इतना याद रख लो, एना मेरिया सलगार। ओके, वैसे तो पूरा नाम याद रख सकते हो एना मेरिया हर्नांडेज सलगार, बट एना मेरिया सलगार भी याद रख लो, इतना इनफ रहेगा। जर्मनी के बोन में हेडक्वार्टर हो गया। तो यार बाई बारह में आईपीबीएस की स्थापना हुई थी, intergovernmental science policy platform on biodiversity and ecosystem services की। क्लियर है भाई? Next, who has been appointed as the seventh president of International Fund for Agricultural Development? बताइए, इसका आंसर करिएगा मेरे भाई। अंतर्राष्ट्रीय कृषि विकास कोष के सातवें अध्यक्ष के रूप में किसे नियुक्त किया गया है? किसे से नियुक्त किया गया है? फटाफट इसका आंसर करिए। In who has been appointed seventh president of International Fund for Agricultural Development? International Fund for Agricultural Development के सेवेंथ प्रेसिडेंट के तौर पर किनको अपॉइंट किया गया है? बहुत बढ़िया।
राइट आंसर बनेगा मेरे भाई एलवारो लेरियो को। ओके, किनको अपॉइंट किया गया? एलवारो लेरियो को अपॉइंट किया गया। नेक्स्ट देखना अगला। अब जरा बाकी के रेस्ट ऑप्शन देखो। पी उदय कुमार को national small industry corporation limited का चेयरमैन मैनेजिंग डायरेक्टर बनाया गया। दिनकर गुप्ता को डायरेक्टर जनरल बनाया गया नेशनल इन्वेस्टिगेशन एजेंसी का। वेंकट नागेश्वर चलासानी को मेंबर बनाए गए श्री इंफ्रास्ट्रक्चर फाइनेंस और श्री इक्विपमेंट फाइनेंस का। ओके, आर के गुप्ता को डेप्यूटी इलेक्शन कमिश्नर बनाया गया टी श्रीकांत की जगह पे। गीता गोपीनाथ पहली महिला बनी है जिनको आईएमएफ की wall of former chief economist उस पर शुमार किया गया और पहले इंडियन जो थे उनका नाम था रघुराम राजन। ओके, फर्स्ट जो इंडियन रहे थे उनका नाम क्या था? Raghuram Rajan. Okay, next, which IIT researchers have developed an artificial intelligence based tool Pivot that can predict cancer causing genes in an individual? तो किस आईआईटी के शोधकर्ताओं ने एक आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस आधारित टूल पाइवट विकसित किया है जो किसी भी व्यक्ति में कैंसर पैदा करने वाले जीन की दोस्त भविष्यवाणी कर सकता है? तो आंसर है आईआईटी मद्रास। आईआईटी मद्रास के रिसर्चर्स के द्वारा ये एक pivot artificial intelligence based tool बनाया गया है जो कि कैंसर जो कॉजिंग जीन्स है उनको प्रिडिक्ट कर सकता है। अब रेस्ट ऑप्शन देखना जो भी आईआईटी न्यूज में रहे थे। आईआईटी रुड़की न्यूज में रहा था, इसने national highway infrastructure development corporation limited के साथ समझौता किया था किस चीज के लिए? इनोवेटिव आइडियाज को शेयर करने के लिए, टेक्नोलॉजीज को शेयर करने के लिए in the field of highway engineering. Nineteenth edition रहा था क्यूएस वर्ल्ड यूनिवर्सिटी रैंकिंग 2023 का और इसको रिलीज किया था क्यूएस ने। ओके, क्वेक रैली साइमन ने किया था, एक लंदन स्थित ग्लोबल हायर एजुकेशन है, इसके द्वारा इसे जारी किया गया था। आईआईएससी बेंगलुरु कुल मिलाकर 155वें नंबर पर रहा था, लेकिन इंडिया में टॉप पर था और रिसर्च यूनिवर्सिटी में ग्लोबली भी वो टॉप पर रहा था। आईआईटी बॉम्बे 172वें नंबर पर था, आईआईटी दिल्ली 174वें नंबर पर रहा था। जो एमआईटी है, मैसाचुसेट्स इंस्टीट्यूट है टेक्नोलॉजी है यूएस का, ये टॉप पर रहा। इसके बाद यूके की कैम्ब्रिज यूनिवर्सिटी दूसरे पे, फिर स्टैनफोर्ड यूनिवर्सिटी यूएस की तीसरे पर रही थी। 41 इंडियन यूनिवर्सिटीज थी जो, जो कि इस रैंकिंग में रही थी। इसे इंपॉर्टेंट मार्क करिएगा, ठीक है। नेक्स्ट यार आईआईटी कानपुर और देखना, आईआईटी कानपुर ने आईसीआईसीआई बैंक के साथ समझौता किया था। कैंपस पावर आईसीआईसीआई बैंक का एक डिजिटल प्लेटफॉर्म है, ओके, स्टूडेंट इकोसिस्टम के लिए, और इसका जो फर्स्ट ब्रांच होगा वो आईआईटी कानपुर में सेटअप किया जाएगा। Times higher education Asia university ranking 2022 भी रही थी, इसको रिलीज किया था टाइम हायर एजुकेशन ने। ओके, आईआईएससी बैंगलोर इसमें शीर्ष पर रहा था, बेस्ट इंस्टीट्यूट था देश में, और कुल मिलाकर ये एक बयालीसवें नंबर पर रहा था, फोर्टी सेकंड प्लेस पे। GSS academy of higher education और रिसर्च ये पैंसठवें नंबर पे रहा, ठीक है, ओवरऑल, और ये बयालीसवें नंबर पे रहा। इंडिया में तो पहले पे हो गया, वैसे दूसरे पे हो गया, आईआईटी रोपड़ तीसरे पे हो गया, लेकिन ग्लोबली बात करें तो बेस्ट इंस्टीट्यूट जो देश का था वो बयालीसवें नंबर पे ओवरऑल, सेकंड बेस्ट इंस्टीट्यूट पैंसठवें नंबर पे है और थर्ड बेस्ट इंस्टीट्यूट अड़सठवें नंबर पे है। आईआईटी इंदौर ये तो सतासीवें नंबर पे है, तो ये चौथे पे हो गया, ये तीसरे पे हो गया। इंडिया दोस्त थर्ड मोस्ट रिप्रेजेंटेड कंट्री रहा था, जापान की 118, चाइना की 71 इंस्टीट्यूशन रहे थे और टॉप 200 में 17 इंडियन यूनिवर्सिटीज रही थी। क्लियर है भाई?
नेक्स्ट आगे, फरारी के चार्ल्स लेक्लेर्क ने 2022 का ऑस्ट्रियन ग्रैंड प्री टाइटल जीता है। He is from which country? Ferrari के चार्ल्स लेक्लेर्क ने 2022 ऑस्ट्रेलियन ग्रैंड प्री का खिताब जीता, वह किस देश से हैं? तो he is from Monaco. Okay, ये किस कंट्री से? मोनाको से, मोनाको से। Next, Jyothi Surekha Vennam and Abhishek Verma, इन दोनों ने ब्रॉन्ज मेडल जीता था आर्चरी में वर्ल्ड गेम्स 2022 में। Okay, in Birmingham Alabama USA. It is which edition? Jyothi Surekha Vennam और अभिषेक वर्मा ने जो विश्व खेल रहे हैं 2022 वर्ल्ड गेम्स रहे थे यूएस के अल्बामा में बर्मिंघम में, उसमें तीरंदाजी में इन्होंने कांस्य पदक जीता। यह कौन सा संस्करण है, ये कौन सा एडिशन है? तो दोस्त ये ग्यारहवां संस्करण रहा था, इलेवेंथ एडिशन रहा था। ओके, सर्बिया के नोवाक जोकोविच ने विंबलडन 2022 का टाइटल अपने नाम किया था ऑस्ट्रेलिया के किर्गियोस को हराकर लंदन में। ये नोवाक जोकोविच का किस नंबर का ग्रैंड स्लैम टाइटल रहा था? तो आंसर बनता है ये इनका 21वां ग्रैंड स्लैम टाइटल रहा था। Who become a fourth player in open era after Roger Federer? Roger Federer, Pete Sampras और बिजॉन बॉर्ग। ओके, बिजॉन बॉर्ग के बाद चौथे ऐसे खिलाड़ी कौन हैं जिन्होंने विंबलडन टाइटल लगातार दोस्त चार बार जीता है? 2018, 2019, 2021, 2022 में लगातार चार बार इन्होंने, मतलब लगातार चार बार विंबलडन टाइटल जीता। वैसे इनका ये सेवेंथ टाइटल था Wimbledon, seventh overall Wimbledon title था, 21 ये ग्रैंड स्लैम था। ओके, सेवेंथ विंबलडन टाइटल रहा था और चार लगातार टाइटल जीतने वाले ओपन एरा में चौथे खिलाड़ी कौन बन गए? इनका नाम है नोवाक जोकोविच। Okay, Novak जोकोविच। Next, Elena Rybakina, okay, Elena Rybakina ये फर्स्ट प्लेयर है कजाकिस्तान से जिन्होंने की ग्रैंड स्लैम जीता था ओन्स जैबोर को हराकर विंबलडन ओपन का वीमेन सिंगल का। Ons Jabeur is from which country? ये किस कंट्री से? ट्यूनीशिया से। Okay, she is from Tunisia. ये कहां से? ट्यूनीशिया से। Who assumed the charge of managing director National High Speed Rail Corporation Limited? National High Speed Rail Corporation Limited के मैनेजिंग डायरेक्टर का नाम क्या है? राजेंद्र प्रसाद। ओके, राजेंद्र प्रसाद इनका नाम है, इनका भी नाम याद रखना। बाकी के रेस्ट ऑप्शन देख सकते हो आप लोग। सुरंजन दास को एसोसिएशन ऑफ इंडियन यूनिवर्सिटी का प्रेसिडेंट बनाया गया है। ओके, ये 101वें नंबर के प्रेसिडेंट बने और उन्होंने जी थिरुवसगम का स्थान लिया है। लीसा स्थोलकर, इनको प्रेसिडेंट बनाया गया federation of international cricket association का। MD and CEO of SBI general insurance, इनका नाम है परितोष त्रिपाठी, ये पीसी कांडपाल की जगह पे बनाए गए हैं। एल्वारो लारियो को इनको international fund for agricultural development का आईएफएडी का प्रेसिडेंट बनाया गया, Alvaro Carrillo, Alvaro Carrillo. Okay, who has been appointed chairman managing director of Goa Shipyard Limited? किसको गोवा शिपयार्ड लिमिटेड के अध्यक्ष और प्रबंध निदेशक के रूप में नियुक्त किया गया है? तो अध्यक्ष और प्रबंध निदेशक के रूप में ब्रजेश कुमार उपाध्याय को अपॉइंट किया गया है। तो ब्रजेश कुमार उपाध्याय ये दोस्त गोवा शिपयार्ड लिमिटेड के नए चेयरमैन मैनेजिंग डायरेक्टर बन गए, चेयरमैन मैनेजिंग डायरेक्टर। ओके, बाकी के ऑप्शन देखना, महेंद्र सिंह धोनी को ब्रांड एम्बेसडर बनाया गया गरुड़ एरोस्पेस का, आरती प्रभाकर को साइंस एडवाइजर बनाया गया president of United State. Okay, United State के जो प्रेसिडेंट है जो बाइडन, उनके साइंस एडवाइजर का नाम आरती प्रभाकर है। इक्विटास स्मॉल फाइनेंस बैंक के MD and CEO PN Vasudevan है एंड सीईओ ऑफ नीति आयोग इनका नाम है परमेश्वरन अय्यर। ओके, परमेश्वरन अय्यर।
मिनिस्ट्री ऑफ होम अफेयर ने अभी एक कमेटी फॉर्म की थी डीलिमिटेशन एक्सरसाइज करने के लिए म्युनिसिपल वार्ड्स की। ओके, दिल्ली में म्युनिसिपल वार्ड्स हैं उनके लिए एक डिलिमिटेशन एक्सरसाइज करने के लिए मिनिस्ट्री ऑफ होम अफेयर ने कमेटी फॉर्म की। इसके चेयरपर्सन का नाम है विकास अग्निहोत्री। ओके, विकास अग्निहोत्री इसके चेयरपर्सन है। राज, ल, ल, बाकी के ऑप्शन देखो, रंजना देसाई, उत्तराखंड गवर्नमेंट ने कमेटी बनाई थी यूनिफॉर्म सिविल कोड को इंप्लीमेंट करने के लिए। अब उसके लिए जो कमेटी बनाई गई उसके हेड का नाम है रंजना देसाई। ओके, अभी एडवाइजरी पैनल बनाया है, मतलब देखो ये दो इंपॉर्टेंट है, एक साथ याद रखनी है। सुप्रीम कोर्ट ने कमेटी ऑफ एडमिनिस्ट्रेटर बनाई थी ऑल इंडिया फुटबॉल फेडरेशन के जो भी अफेयर्स है, ओके, डे टू डे जितनी भी एक्टिविटीज है उनको देखने के लिए, उसके हेड थे ए आर दवे। और जो ये कमेटी ऑफ एडमिनिस्ट्रेटर बनाई थी इसने अपने लिए एक एडवाइजरी पैनल बना दिया, उसके चेयरमैन का नाम है रंजीत बजाज। ठीक है, अभी दोस्त एक इंटर स्टेट काउंसिल बनाई गई, इसको रिकॉन्स्टिट्यूट किया गया था, इसके चेयरमैन है माननीय प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी। और इस इंटर स्टेट काउंसिल के लिए स्टैंडिंग कमेटी जो है, ओके, उसके चेयरमैन का नाम है अमित शाह, होम मिनिस्टर। सेबी ने अभी एक एडवाइजरी कमेटी बनाई थी म्यूचुअल फंड को लेकर, उसके हेड है उषा थोरात। और अभी एक internet and mobile association of India ने जो वेंचर कैपिटल फर्म होती है उसके नेटवर्क को बनाने के लिए एक कमेटी बनाई है, इसके नेटवर्क को बिल्ड करने के लिए कमेटी बनाई, उसके हेड का नाम है विकास अग्निहोत्री। ठीक है भाई, इसके हेड, एक मिनट मेरे से गलती हो गई, विजय देव इसका नाम है, विजय देव कमेटी के हेड है, सॉरी माफ करिएगा, विकास अग्निहोत्री नहीं, विजय देव इसके हेड है। ठीक है, विजय देव, विजय देव है। ठीक है भाई, करेक्ट कर लेना इसको जरा, एक मिनट जरा इसे मैं लिख लेता हूं नोटपैड में मेरे दोस्त, क्वेश्चन नंबर थ्री इसको करेक्ट करना है मेरे को। ठीक है, ठीक है भाई, चलो आगे बढ़ते next. Nokia has partnered with which institute to set up Nokia Center of Excellence in Networked Robotics? तो नोकिया ने नेटवर्क रोबोटिक्स में नोकिया सेंटर ऑफ एक्सीलेंस स्थापित करने के लिए किस संस्थान के साथ साझेदारी की है? तो इसने दोस्त आईआईएससी बेंगलुरु के साथ कोलैबोरेशन किया। ओके, आईआईएससी बेंगलुरु का कोलैबोरेशन रहा है नोकिया के साथ, नोकिया के साथ। Next, Prime Minister Narendra Modi will inaugurate much awaited newly built Deoghar airport. Fine, it has been constructed at an estimated cost of around, मतलब मोदी जी ने एक देवगढ़ एयरपोर्ट है इसको इनॉग्रेट कर दिया है और ये कितने की लागत से बनाया गया? 400 करोड़ रुपए की लागत से इस एयरपोर्ट को बनाया गया, 400 करोड़ रुपए की लागत से। ट्वेंटी सेकंड जो national fish farmer day celebration रहा था ये किस दिन रहा था? तो उसे टेंथ ऑफ जुलाई को रहा था, twenty second national fish farmer day celebration. Okay, world population day ये कब सेलिब्रेट किया गया था? इलेवेंथ ऑफ जुलाई को वर्ल्ड पॉपुलेशन डे, विश्व पॉपुलेशन, विश्व जनसंख्या दिवस सेलिब्रेट किया गया था। Which bank has signed corporate agency agreement with Shriram General Insurance? Shriram General Insurance के साथ किस बैंक ने कॉर्पोरेट एजेंसी समझौते पर हस्ताक्षर किए हैं? तो दोस्त ये City Union Bank. Okay, City Union Bank ने, सिटी यूनियन बैंक ने श्रीराम जनरल इंश्योरेंस के साथ अभी कॉर्पोरेट एजेंसी एग्रीमेंट किया है। Corporate agency agreement Shriram General Insurance का रहा है सिटी यूनियन बैंक के साथ। Okay, next, Union Bank of India ने अभी एक मेटावर्स वर्चुअल लॉन्च लॉन्च किया, इसका नाम है यूनिवर्स। इसके साथ साथ एक ओपन बैंकिंग सैंडबॉक्स एनवायरनमेंट भी लॉन्च किया है। सवाल यह है कि यूनियन बैंक ऑफ इंडिया के एमडी एंड सीईओ का नाम क्या है? तो इनका नाम है ए मानिक मलाई, ओके, ए मनी मेखलाई, ए मनी मेखलाई ये एमडी एंड सीईओ है यूनियन बैंक ऑफ इंडिया के, यूनियन बैंक ऑफ इंडिया के। नेक्स्ट यार, what is the name of former chairman of Videsh Sanchar Nigam Limited who has been acknowledged as the father of Indian internet passed away? तो विदेश संचार निगम लिमिटेड के पूर्व अध्यक्ष का क्या नाम है जिन्हें भारतीय इंटरनेट के जनक के रूप में स्वीकार किया गया है, मतलब जाना जाता था मेरे भाई, और इनका निधन हो गया। बताइए, इसका आंसर दीजिएगा, इसका आंसर दीजिएगा। राइट आंसर बनेगा यहां पर option number four, Brajendra K Singhal. Okay, Brajendra K Singhal इनका नाम है। Next, Union Minister of State for Space Jitendra Singh would inaugurate ISRO system for safe and sustainable space operation and management in which city? तो केंद्रीय अंतरिक्ष राज्य मंत्री जितेंद्र सिंह ने किसी शहर में ISRO system for safe and sustainable operation and management का उद्घाटन किया है? तो मेरे भाई आंसर बनता है कर्नाटक के बेंगलुरु में I S four O M को इनॉग्रेट किया जा रहा है। ओके, कहां पर? कर्नाटक के बेंगलुरु में। क्लियर है भाई? दोस्तों मैं फिर एक चीज बोल रहा हूं कि right now I am not focusing on 75 MCQ। अब आप कहोगे सर 100 एमसीक्यू करने का लॉजिक क्या है? बहुत सारे लॉजिक है भाई, बहुत बार ऐसा होता है बहुत सारी न्यूज स्किप हो जाती हैं, तो नाउ आई एम फोकसिंग कि कोई भी न्यूज हो गलती से स्किप ना हो और 100 एमसीक्यू मैं आपको प्रोवाइड करूं। ओके, तो जून के लास्ट वीक से मैंने ये 100 एमसीक्यू सीरीज स्टार्ट करी है। जून की लास्ट क्लास आपकी 100 एमसीक्यू की रही है। जुलाई फर्स्ट, सेकंड एंड थर्ड ये भी आपकी 100 एमसीक्यू की सीरीज है। ओके, तो 100 100 एमसीक्यू हम लोग कवर करके चल रहे हैं। नेक्स्ट देखना, ISRO SSA control centre, ISRO SSA control centre, इसका नाम है Netra. Okay, was set up in which city? ISRO SSA control centre Netra किस शहर में स्थापित किया गया है? तो मेरे भाई ये स्थापित किया गया था आपका पीन्या बेंगलुरु। ओके, बेंगलुरु के पीन्या में, बेंगलुरु के पीन्या में इसरो एसएसए कंट्रोल सेंटर नेत्र को स्थापित किया गया है। प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी जी ने अभी जो नई पार्लियामेंट बिल्डिंग बनी है उसमें जो नेशनल एम्बलेम है, ओके, उसकी मूर्ति मेरे दोस्त उसको अनवील किया था। जो ये नेशनल एम्बलेम है, ओके, ये ब्रॉन्ज का बना हुआ है जिसका टोटल वेट है पचानवे सौ किलोग्राम, नौ हजार पांच सौ किलोग्राम। ओके, इसकी टोटल हाइट कितनी है सर? इसकी टोटल हाइट है 6.5 मीटर। ओके, टोटल इसकी हाइट कितनी? 6.5 metre. Fine, 6.5 metre. Which state become the first state in the country to have 13 expressway, जिसमें से 13 एक्सप्रेसवे में से टोटल लेंथ है 3200 किलोमीटर। ओके, जबकि सात जो थे दोस्त वो अभी आपके काम चल रहा है उनपे, और छह एक्सप्रेसवे जो ऑपरेशनल हो गए। अब तो बेटा एक और है बुंदेलखंड एक्सप्रेसवे, इसको भी इनॉग्रेट कर दिया गया मोदी जी के द्वारा। ठीक है, तो राइट आंसर यहां पर बनता है उत्तर प्रदेश। ओके, पहला स्टेट जहां पर कि देश के तेरह एक्सप्रेसवे है ये उत्तर प्रदेश है, उत्तर प्रदेश। ठीक है, उत्तर प्रदेश, इतना याद रखना। क्लियर है दोस्त?
भाई सेशन को लाइक करते चलिएगा, ठीक है, जितने भी एस्पायरेंट है। नेक्स्ट देखो, Which state has signed agreement to help tourist travel between two neighboring state with ease in bid to boost tourism? किस राज्य ने पर्यटन को बढ़ावा देने के लिए पर्यटकों को दो पड़ोसी राज्यों के बीच आसानी से यात्रा करने में मदद करने के लिए एक समझौते पर हस्ताक्षर किए हैं? तो ये वेस्ट बंगाल और सिक्किम है यार, इसका आंसर करेक्ट करना, it is not first, okay, it is second, okay, West Bengal and Sikkim, right answer क्या बनेगा इसका? वेस्ट बंगाल एंड सिक्किम, ये दो स्टेट है वेस्ट बंगाल और सिक्किम, इन दोनों के बीच में समझौता रहा था दोनों राज्यों के बीच में टूरिज्म को प्रमोट करने के लिए। Okay, Kharchi festival was celebrated in which state? Kharchi festival किस राज्य में मनाया जाता है बेटा? त्रिपुरा में। ओके, त्रिपुरा में खारची फेस्टिवल को मनाते हैं, त्रिपुरा में खारची फेस्टिवल मनाया जाता है। इंडिया किस नंबर का देश बन गया जिसने इंटरपोल का चाइल्ड सेक्सुअल अब्यूज डेटाबेस ज्वाइन किया है? ओके, तो बताइए इंटरपोल का जो चाइल्ड सेक्सुअल अब्यूज डेटाबेस है इसको ज्वाइन करने वाला भारत किस नंबर का देश बन गया, किस नंबर का कंट्री बना है? दोस्त it is 68, okay, it is 68, ये 68वें नंबर का देश बन गया भारत। ओके, तो इंटरपोल का जो चाइल्ड सेक्सुअल अब्यूज डेटाबेस है इसको ज्वाइन करने वाला इंडिया भारत 68वां देश है, 68 कंट्री है। Which bank signed an agreement with Indian Air Force to offer defense salary package under its Power Salute Initiative? तो ये किस बैंक का है पावर सैल्यूट इनिशिएटिव जो कि इंडियन एयरफोर्स के साथ समझौता किया है इसके तहत defence service salary package offer करने के लिए? ओके, तो ये एक्सिस बैंक है। ओके, इसका नाम क्या है? एक्सिस बैंक। क्लियर है भाई? Jose Eduardo dos Santos passed away, he was the former president of which country? Jose Eduardo dos Santos का निधन हो गया, वो किस देश के पूर्व राष्ट्रपति थे? मेरे भाई इसका नाम है एंगोला। ओके, वो किसके राष्ट्रपति थे? एंगोला के, एंगोला के। What is the name of eminent archaeologist, historian and former director general of Bangladesh National Museum who has passed away? प्रख्यात पुरातत्वविद, इतिहासकार और बांग्लादेश राष्ट्रीय संग्रहालय के पूर्व महानिदेशक का क्या नाम है जिनका निधन हो गया? दोस्तों इनका नाम है doctor Inamul Haq. Okay, doctor Inamul Haq इनका नाम है। ये एमिनेंट आर्कियोलॉजिस्ट थे, हिस्टोरियन थे, फॉर्मर डायरेक्टर जनरल थे बांग्लादेश नेशनल म्यूजियम के, इनका निधन हो गया। Coffee Board will collaborate with ISRO to develop climate resistant varieties. Coffee Board of India was established in which year? Coffee board जलवायु प्रतिरोधी किस्मों को विकसित करने के लिए इसरो के साथ समझौता करेगा। भारतीय कॉफी बोर्ड की स्थापना किस वर्ष में की गई थी बताइए? भारतीय कॉफी बोर्ड की स्थापना मेरे भाई किस वर्ष में की गई थी? राइट आंसर दीजिएगा इसका। बहुत बढ़िया।
1942, 1942, 1942, बहुत बढ़िया मेरे भाई, क्या बात है, वेल डन। राइट आंसर बनता है यहाँ पर 1942 में इसको एस्टेब्लिश किया गया था। ओके, बाकी के जितने भी रेस्ट MCQs हैं मेरे दोस्त वो आपको मिलेंगे वॉरियर प्रो बैच में। ओके, जितने भी रेस्ट ऑप्शन बनते हैं हमारे एमसीक्यू वो आपके ये वॉरियर प्रो का, because I already told you ना फर्स्ट स्लाइड की भाई, पहली स्लाइड में मैंने आपको बताया था कि now weekly MCQ is a part of Warrior Pro. Okay, ये वॉरियर प्रो का पार्ट है weekly MCQ. Warrior Pro batch, अब ऐसा नहीं कि आप लोग कहें कि सर वॉरियर प्रो बैच नया कब स्टार्ट होगा, बेटा ये नया बैच ही, हर दिन नया बैच है ये, क्योंकि इसमें मैंने क्या किया है आपसे वो जरा समझने की जरूरत है आपको। वॉरियर प्रो में मैं आपको फाइनेंशियल अवेयरनेस प्रोवाइड कर रहा हूं। हाँ जी सर, ये नया न्यू बैच स्टार्ट हो रहा है ट्वेंटी थर्ड ऑफ जुलाई से, 23 जुलाई से स्टार्ट होगा, और इसके लिए मैं आपको रनिंग बैच भी एक दे रहा हूं इसमें इंक्लूड करके, मतलब दो बैचेस आपको इसमें ऑलरेडी मिल रहे हैं, एक फाइनेंशियल अवेयरनेस के लिए 3.0, Current Affairs के 3000 में रिकॉर्डेड MCQs आपको प्रोवाइड कर रहा हूं, रिकॉर्डेड हर एक महीने के। अब इसमें मेरे दोस्त आपको वीकली एमसीक्यू प्रोवाइड किया जा रहा है 26 जून से 2 जुलाई तक का, 3 जुलाई से 9 जुलाई तक का, और अब 10 जुलाई से लेकर 16 जुलाई तक के 100 एमसीक्यू, मतलब 300 एमसीक्यू मेरे दोस्त आपको इसमें प्रोवाइड किया जा रहा है जुलाई के। अभी जुलाई के और भी वीक बाकी हैं। इसके अलावा मंथली Current Affairs ये लाइव चल रहा है, मतलब आपको मैं लाइव भी Current Affairs डिटेल में करा रहा हूं, बिल्कुल डिटेल में, जैसे सुबह 7 बजे कराता हूं मैं, ओके, हर एक महीने का। इसमें आपकी मई की क्लासेस चल रही हैं, मई की क्लासेस, तो आप समझिए आपको Current Affairs लाइव मिल रहा है यहां पर, fine. Current affairs MCQ provide किए जा रहे हैं, Current Affairs MCQs में आपको वीकली एमसीक्यू दिए जा रहे हैं, और यहां पर वॉरियर 4.0 ये फाइनेंशियल अवेयरनेस के लिए हो गया। अभी इसमें एक स्टैटिक जीके बैच है जो कि आपका अगस्त से स्टार्ट हो जाएगा, उसको कवर करूंगा। तो एक सिंगल बैच है जिसमें कि आपको मेरे दोस्त मैं सारी क्लासेस प्रोवाइड कर रहा हूं, Current Affairs भी, Current Affairs एमसीक्यू भी, फाइनेंशियल अवेयरनेस भी। राइट now आपको करना क्या है, सिर्फ वॉरियर प्रो में जाके एडमिशन लेना है। इसके लिए आपको adda247 एप्लीकेशन पे जाना है। adda247 एप्लीकेशन पे जाएंगे, आप वॉरियर प्रो बैच सेलेक्ट करेंगे, ओके, वॉरियर प्रो, और जब आप वॉरियर प्रो सेलेक्ट करेंगे तो वो आपसे कोड पूछेगा, आप कोड लगाएंगे वहां पर Y168, okay, Y168 code लगाएंगे, ये बैच आपको 1496 का पड़ेगा, 77% डिस्काउंट ऐप पे, 1% एक्स्ट्रा कॉइन का डिस्काउंट, ओके, 1496 का पड़ेगा। आप मेरी सारी क्लासेस देख सकते हैं, सभी क्लासेस की आपको रिकॉर्डिंग भी दी जा रही है और मेरे भाई पीडीएफ भी आपको मैं प्रोवाइड कर रहा हूं, फाइन। तो आज आपको करना क्या है, इस बैच में एनरोल कराना है। मैं एक बार स्टोर से आपको दिखा देता हूं कि कौन सा बैच है, कहां से आप सारी क्लासेस देख सकते हैं। ओके, ये आपका बैंक महापैक का भी पार्ट है। अगर आप बैंक महापैक लेते हैं तो ये आपका बैंक महापैक का भी पार्ट है। आप वेबसाइट पे जाएंगे, वेबसाइट पे जाने के बाद मेरे दोस्त आप वैसे तो वॉरियर प्रो में डायरेक्ट यहां से जा सकते हैं एक्सप्लोर कोर्सेज में, ओके, एक्सप्लोर कोर्सेज में जाएंगे बिल्कुल नीचे और यहां पर आपको मिलेगा ये रहा वॉरियर प्रो बैच। ओके, आप इंडिविजुअल किसी बैच में एडमिशन ले सकते हैं, बट ये वॉरियर प्रो है। वॉरियर प्रो में आपको 4 बैचेस प्रोवाइड कर रहा हूं मेरे भाई मैं आपको, ठीक है, एक बैच नहीं है। और इसमें एनरोल कराने के लिए आपको कोड यूज करना है यहां से Y168, ओके। जब भी आप कोड लगाएंगे तो ये आपको पंद्रह सौ तिरसठ रुपए का दिखेगा, वेबसाइट है ये, यही एप्लीकेशन से लोगे तो वहाँ आपको एक परसेंट एक्स्ट्रा डिस्काउंट मिलेगा कॉइन का। आपको करना क्या है, यहाँ से जाएँगे, फिर अपनी क्लासेस वगैरह सारी आप देख सकते हैं, आपकी टेस्ट सीरीज, जब आप इसमें अपनी लॉगिन आईडी कर लोगे, जो जिस जिस भी जीमेल से आप लॉगिन हो उसी से लॉगिन कर लेना। उसके बाद मेरे भाई आप अपने परचेज कोर्सेज में जाओगे, मैं टे, अपनी टेस्ट सीरीज देख सकते हो खरीदने के बाद, फिर अपनी ई बुक देख सकते हो, वीडियो कोर्सेज, लाइव क्लासेस, ये सारी चीजें मिल जाएँगे। थ्री थाउजेंड एमसीक्यू आपको इसमें मिलेंगे माई वीडियो कोर्सेज में। ओके सर, ये बैंक महापैक का पार्ट है? हाँ जी, it is a part of bank Mahapack. ये आपके बैंक महापैक का भी पार्ट है, अड्डा के महापैक का भी पार्ट है मेरे दोस्त, और बैंक महापैक प्लस का भी पार्ट है। बैंक महापैक वैसे भी आज आपको ये लोएस्ट प्राइस में मिल रहा है, ठीक है। अगर आप लोग बारह महीने का बैंक महापैक लेते हैं, आज की बात कर रहा हूं मैं, अगर आप आज बारह महीने का बैंक महापैक लेते हैं मेरे दोस्त, तो ये आपको जो पड़ेगा, ठीक है, सबसे लोएस्ट प्राइस पे ही अवेलेबल कराया जा रहा है। ओके, लगभग चार हजार से नीचे। इसमें आपको सभी फैकल्टी के सभी बैचेस मिलेंगे, सारे बैंक एग्जाम कवर है, RRB clerk, RRB PO, SBI clerk, SBI PO, IBPS clerk, IBPS PO, RBI assistant, जितने भी रीजनल एग्जाम है, कोऑपरेटिव एग्जाम है सॉरी, वो आपके कवर होंगे, सारे इंश्योरेंस एग्जाम कवर होंगे, सबका प्रीलिम्स है, सबका मेंस है, सबका इंटरव्यू, सब कुछ कवर है, डिस्क्रिप्टिव तक कवर है। सभी लाइव क्लासेस रहेंगी, सबकी रिकॉर्डिंग दी जाएगी, टेस्ट सीरीज कराई जाएगी, टेस्ट सीरीज के वीडियो सॉल्यूशन मिलेंगे, रिवीजन बैचेस मिलेंगे आपको, रिकॉर्डेड वीडियोस भी मिलेंगी, ई बुक्स दी जा रही है, पर्सनैलिटी डेवलपमेंट क्लासेस है, स्पोकन क्लासेस है, इंटरव्यू प्रिपरेशन कराई जा रही है, सब कुछ लाइव वेबिनार, सब कुछ आपको इसमें फ्री में मिलने जा रहा है मेरे दोस्त। मतलब वन टाइम इन्वेस्टमेंट है, नॉट फ्री. और आप एक बार इन्वेस्टमेंट करेंगे मेरे दोस्त, इतने में सब कुछ आपको अवेलेबल हो जाएगा। अगर आप सिक्स मंथ वाला बैंक महापैक लेते हैं तो मैं इसके फाइनल प्राइस आपको बताऊं एप्लीकेशन से, यह है दो हजार नौ सौ बानवे रुपए का, ओके, इक्यानवे रुपए का, ठीक है। मतलब ये सोचो तीन हजार रुपए में दस रुपए कम, दो मतलब दो हजार नौ सौ नब्बे रुपए का पड़ेगा, टू नाइन नाइन वन का, ओके। ये सिक्स मंथ के प्राइस है। आपको यहां पर जाना है व्यू ऑफर में, और जो कोड लगाएँगे it will be Y one six eight, okay. अब वाई वन सिक्स एट कोड लगाएँगे, ये आपको टू नाइन नाइन वन का पड़ेगा। यहां से इकतीस सौ सत्ताईस रुपए का दिखा रहा है, थ्री वन टू एट का, ओके। लेकिन ये आप एप्लीकेशन से लेंगे तो और एक्स्ट्रा एक परसेंट डिस्काउंट मिलेगा। और बारह महीने वाला लेते हैं मेरे दोस्त, बारह महीने वाले में भी सेम वही करना आपको, Y one six eight code लगाना है। जैसे आप Y one six eight code लगाते हैं, ठीक है, तो ये बैच आपको पड़ेगा, ये आपको दिखा रहे हैं यहाँ पर फोर वन थ्री नाइन का, चार हजार से और कम पड़ेगा मेरे दोस्त, ठीक है, समझ रहे हैं, चार हजार से और कम पड़ेगा। मतलब क्यों चार हजार से कम का पड़ेगा, उसका एक रीजन है मेरे दोस्त। जब भी आप इससे इनरोल कराने के लिए जाएँगे, ओके, एप्लीकेशन से, तो वहाँ वो आपसे कॉइन माँगता है, ओके, कॉइन, वहाँ पर कॉइन का ऑप्शन आता है, कॉइन सेलेक्ट कर लेंगे तो ये तीन हजार नौ सौ के लमसम आपको बैच पड़ेगा। इसमें आपको सभी फैकल्टीज के सभी बैचेस मिलने जा रहे हैं, ओके। ये बैंक वहाँ पैक रहा। अब आप लोग होंगे बहुत सारे बच्चे जो कि रेगुलेटरी बॉडी एग्जाम की भी तैयारी कर रहे हैं। भाई आप बैंक देखो, अब हमारे जैसे आईबीपीएस क्लर्क का बैच है, आप अलग से क्यों एनरोल कराओ, आप बैंक वहाँ पैक लो, इसमें आपको सभी फैकल्टी के सभी बैचेस मिलेंगे, जितने भी यहाँ पर दिख रहे हैं सभी फैकल्टी के सभी बैचेस।
अब इसमें एक आपको दिख रहा होगा बैंक महापैक के बगल में बैंक महापैक प्लस, ये क्या है? आप बैंक महापैक, अगर आप रेगुलेटरी बॉडी की भी तैयारी कर रहे हो, समझना, आप बैंक की तैयारी कर रहे हो, इंश्योरेंस के एग्जाम की तैयारी कर रहे हो, आपके लिए bank Mahapack more than enough है। लेकिन आप रेगुलेटरी बॉडी एग्जाम की भी तैयारी कर रहे हो, तब मेरे दोस्त आपके पास बैंक महापैक प्लस होना चाहिए। इसमें कोई एरर आ रहा है मेरे दोस्त, ठीक है, बट कोई दिक्कत नहीं। आई होप आपकी सारी चीजें क्लियर रही होंगी। बैंक महापैक प्लस उनके लिए जो RBI grade B, NABARD, SEBI, SIDBI, इन सभी एग्जाम के लिए जा रहे हैं। फाइन, क्लियर है भाई, ऑल डन। किसी भी प्रकार का कोई डाउट है आप कमेंट कर सकते हैं। रेस्ट जो MCQs होंगे वो आपको मेरे दोस्त वॉरियर प्रो में, ओके, वीडियो कोर्सेज में मिलेगा, लाइव क्लासेस में नहीं, वीडियो कोर्सेज में आपको प्रोवाइड किया जाएगा। इस वीक में मेरे दोस्त आपकी सारी क्लासेस अपलोड हो जाएंगी, जितनी भी हमारी रेस्ट क्लासेस बचती है, मतलब जनवरी जुलाई की ये जितनी भी क्लासेस हैं वो सारी की सारी आपकी अपलोड हो जाएंगी। वीकली की, वीकली की वीडियोस मिलेंगी, हाँ भाई वीडियो को वीकली की भी वीडियोस मिलेंगी। 3.0 में फाइनेंशियल अवेयरनेस नहीं है बेटा, 3.0 में फाइनेंशियल अवेयरनेस ही है, और क्या है, बैंकिंग अवेयरनेस फाइनेंशियल अवेयरनेस है। वीकली की वीडियो आपको वॉरियर प्रो में मिलेंगी, एक सीक्वेंस में कराओ प्लीज, एक सीक्वेंस में चल रही है उसमें क्लासेस, एक सीक्वेंस में जून की लास्ट क्लास हो चुकी है, उसमें मेरे दोस्त जन-, अब जुलाई की पहली दूसरी तीसरी क्लासेस आपको मिल जाएंगी। मेरी क्लास बड़ी मुश्किल से मिलती है। मेरी क्लास में आपको करना क्या है, आपको मेरे दोस्त वीडियो कोर्सेज में जाना 3000 प्लस एमसीक्यू के लिए, और लाइव क्लासेस में जाना है वॉरियर 3.0 4.0 के लिए। ओके, तो जो लाइव क्लासेस का पार्ट है वो 3.0 4.0 लाइव क्लासेस का पार्ट है। उसके अलावा, उसके अलावा मेरे दोस्त जो हमारे Current Affairs लाइव चल रहे हैं वो भी लाइव क्लासेस का पार्ट है। सिर्फ 3000 एमसीक्यू जिसमें वीकली मिल रहा है वो आपका रिकॉर्डेड का पार्ट है, वो आपको वीडियो कोर्सेज में मिलेगा। ओके उत्कर्ष भाई इसी वीक में प्रोवाइड हो जाएंगे, ठीक है। तो आज कोड इस्तेमाल करना बेटा वाई वन सिक्स एट, आपको बैंक महापैक लोएस्ट प्राइस पे मिल रहा है, उसमें आपको वॉरियर प्रो भी इंक्लूडेड है। Fine, bye bye, take care, Radhe Radhe दोस्तों।